आज की इस video में आप सीखेंगे कि Corel Draw पर इस तरह का Ribbon डिज़ाइन कैसे करते हैं। तो मैं हूं gufran typist और आप देख रहे हैं skill knowledge. वीडियो को पहले ही कर दीजिए Like और मैं वीडियो को शुरू करता हूं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने Corel Draw ओपन कर रखा है। अभी हम सबसे पहले एक रेक्टेंगल बनाने के लिए रेक्टेंगल टूल को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद अपनी वर्क एरिया पर एक रेक्टेंगल बना लेना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद शेप टूल को सिलेक्ट करना है। इसके बाद इनमें से किसी एक पॉइंट को पकड़कर इस तरह से खिसकाना है। ओके, इतना करने के बाद पिक टूल को सिलेक्ट करना है। पिक टूल लेने के बाद कंट्रोल दबा के इसको इस तरह से साइड में खिसकाना है और जस्ट राइट क्लिक करके छोड़ देना है। इतना करने के बाद फिर से इस बॉक्स को सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंट्रोल दबा के फिर इसको नीचे से ऊपर की तरफ खींचना है और जस्ट राइट क्लिक करके छोड़ देना है। इसके बाद एरो का यूज़ करते हुए इसको इस तरह से ले आना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद टूल बॉक्स में स्मार्ट फिल टूल को सिलेक्ट करना है। इसके बाद इधर देखिए, यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट कलर फिल कर देना है। इसके बाद पिक टूल सिलेक्ट करना है। पिक टूल लेने के बाद शिफ्ट को प्रेस करके इस पर क्लिक करके इन दोनों को सिलेक्ट कर लेना है। इन दोनों को सिलेक्ट करने के बाद ऊपर वेल्ड ऑप्शन पर क्लिक करके इसे वेल्ड कर देना है। इसके बाद अभी हम बचे हुए इन दोनों बॉक्स को डिलीट कर देते हैं। ओके, इतना करने के बाद इसको सिलेक्ट करना है। इसके बाद टूल बॉक्स में शेप टूल सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर इस पॉइंट को सिलेक्ट करके इसे डिलीट कर देना है। इसके बाद नीचे वाले इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है। फिर इसको अपने हिसाब से थोड़ा सा राइट साइड में खिसकाना है। इसके बाद ऊपर वाले इस पॉइंट को पकड़कर साइड में ले आना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद अभी हम पिक टूल को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब कंट्रोल दबा के रखना है और इसको राइट साइड से पकड़कर लेफ्ट साइड खींचना है। फिर जस्ट राइट क्लिक करके छोड़ देना है। तो अब ये कुछ इस तरह से हो चुका है। इसके बाद फिर से हम इस बॉक्स को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद न्यूमेरिक प्लस को प्रेस करके इसे डबल करते हैं। डबल करने के बाद देखिए इसको यहाँ पर लाकर रखना है। इसके बाद टूल बॉक्स में स्मार्ट फिल टूल को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर हम बाय डिफ़ॉल्ट कलर फिल कर देते हैं। इसके बाद पिक टूल लेना है। पिक टूल लेकर बचे हुए इन ऑब्जेक्ट को डिलीट कर देना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद इसको सिलेक्ट ऑल करना है।
सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल दबा के रखना है और इसको यहाँ से खींचना है और जस्ट राइट क्लिक करके छोड़ देना है। इतना करने के बाद एरो का यूज़ करते हुए इसको साइड में ले आना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद डीसेलेक्ट करके इसको सिलेक्ट करना है, फिर शिफ्ट दबा के इसको भी सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद ऊपर वेल्ड ऑप्शन पर क्लिक करके वेल्ड कर देना है। इसके बाद फॉर एग्जांपल अभी हम इसमें येलो कलर फिल कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पर इसको डबल करना है तो शिफ्ट दबा के रखना है और इसको अंदर की तरफ छोटा करना है और फिर जस्ट राइट क्लिक करके छोड़ देना है। तो अब ये डबल हुआ। इसके बाद इन दोनों को सिलेक्ट करना है, फिर टी को प्रेस करके टॉप में कर देना है। इसके बाद देखिए इसको अपने हिसाब से छोटा बड़ा करके एडजस्ट करना है। दोस्तों अब यहाँ पर आप इसमें कोई भी कलर फिल कर सकते हैं, जैसे अभी हम इसमें लाइट रेड कलर फिल कर देते हैं। इसके बाद जी को प्रेस करके इंटरेक्टिव फिल टूल लेना है। इसके बाद इसी पर नीचे की तरफ ड्रैग करना है। इसके बाद नीचे वाले बॉक्स में हम डार्क रेड कलर फिल कर देते हैं। इसके बाद पिक टूल लेना है, फिर नीचे वाली इस शेडो को सिलेक्ट करना है। इसके बाद इसमें व्हाइट कलर फिल कर देना है। इतना करने के बाद टूल बॉक्स में ड्रॉप शेडो टूल को सिलेक्ट करना है। इसके बाद देखिए अभी हम ऊपर से नीचे तक ड्रैग करते हैं। इसके बाद इसको बीच में एडजस्ट कर लेना है। इतना करने के बाद पिक टूल सिलेक्ट करना है। इसके बाद साइड वाले इस बॉक्स को सिलेक्ट करना है। अब इसमें लाइट रेड कलर फिल करना है। इसके बाद जी को प्रेस करके इंटरेक्टिव फिल टूल लेना है। इसके बाद इस तरह से ड्रैग करना है। इसके बाद इस बॉक्स में डार्क रेड कलर फिल कर देना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद साइड वाले इस ऑब्जेक्ट को भी शिफ्ट दबा के सिलेक्ट करना है, फिर कंट्रोल प्लस are का यूज़ करके कलर को रिपीट कर देना है। इसके बाद हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं।
इतना सब करने के बाद पिक टूल लेना है। पिक टूल लेकर सभी को सिलेक्ट ऑल करना है। इसके बाद इसकी आउटलाइन को नन कर देना है। इतना सब करने के बाद F8 को प्रेस करके टेक्स्ट टूल सिलेक्ट करना है। फिर वर्क एरिया पर क्लिक करना है। अब आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जैसे अभी हम skill knowledge टाइप कर देते हैं। इसके बाद इस टेक्स्ट के साथ शिफ्ट दबा के इस Ribbon को सिलेक्ट करना है। इसके बाद सी और ई को प्रेस कर देना है। तो देखिए सेंटर में हो चुका है। अब इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके आप इसे कोई भी कलर दे सकते हैं। फिलहाल अभी हम वाइट कलर देते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप Ribbon डिज़ाइन कर सकते हैं। अगले video में हम और डिज़ाइन सीखेंगे। वीडियो को Like, Share और चैनल को Subscribe किए बगैर ना जाइएगा। तो मिलते हैं अगले video में। Thank you.